इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Doxacard 1 Tablet अल्फा ब्लॉकर नामक दवाओं की श्रेणी से संबंध रखता है। इसका उपयोग उच्च रक्तचाप का इलाज करने और दिल का दौरा या स्ट्रोक होने के जोखिम को कम करने के लिए किया जाता है। इसका उपयोग पुरुषों में प्रोस्टेट ग्रंथि के हल्के इजाफा, सौम्य प्रोस्टेटिक हाइपरप्लासिया के इलाज के लिए भी किया जा सकता है। Doxacard 1 Tablet अकेले या अन्य दवाओं के साथ संयोजन में निर्धारित किया जा सकता है। इसे भोजन के साथ अथवा बिना लिया जा सकता है। खुराक आपकी स्थिति पर निर्भर करेगा और आप दवा के प्रति कैसे प्रतिक्रिया करते हैं। आपके लिए क्या सही है, इस बारे में अपने डॉक्टर की सलाह का पालन करें। इसका सबसे अधिक लाभ पाने के लिए आपको इस दवा का नियमित रूप से उपयोग करने की आवश्यकता है, इसलिए इसे लेते रहें, भले ही आपको अच्छा लगे। उच्च रक्तचाप में आमतौर पर लक्षण नहीं होते हैं। यदि आप इसे लेना बंद कर देते हैं तो आपका रक्तचाप बढ़ सकता है और आपको दिल का दौरा या स्ट्रोक का खतरा हो सकता है। आपको इसे जीवन भर लेने की आवश्यकता हो सकती है। इस दवा के सबसे आम Side effects में चक्कर आना, उनींदापन, सिरदर्द, जी मिचलाना और दिल की असामान्य धड़कन धड़कन शामिल हैं। जब आप दवा के अभ्यस्त हो जाते हैं तो अधिकांश दुष्प्रभाव गायब हो जाते हैं। अगर वे आपको परेशान करते हैं या दूर नहीं जाते हैं तो अपने डॉक्टर से बात करें। चक्कर आने की संभावना को कम करने के लिए यदि आप बैठे या लेटे हुए हैं तो धीरे धीरे उठें। इससे आपका रक्तचाप भी बहुत कम हो सकता है। कुछ दुष्प्रभाव गंभीर हो सकते हैं और उन्हें तत्काल चिकित्सा ध्यान देने की आवश्यकता होती है। आपका डॉक्टर साइड इफ़ेक्ट को रोकने या कम करने के तरीकों में मदद कर सकता है। यदि आप गर्भवती हैं, गर्भवती होने या स्तनपान कराने के बारे में सोच रही हैं, तो इस दवा का उपयोग करने से पहले अपने डॉक्टर से पूछें। दिल की विफलता, जिगर की बीमारी या गुर्दे की बीमारी होने पर और मोतियाबिंद के लिए आपकी आंखों की सर्जरी होने पर इसे लेने से पहले अपने डॉक्टर से बात करें। इस दवा का उपयोग करते समय आपके रक्तचाप को नियमित रूप से जांचना होगा। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।